उत्तराखंड विधान सभा में आज समान नागरिक संगिता बिल यानी UCC बिल सियम पुशकर सिंग धामी ने पेश किया जुसके बाद देश भर में इसकी चर्चा हो रही है इस विशय पर बात करते हुए मुस्लिम धर्मगुरू ने अपनी प्रतिक्रिया दी और कुछ सवाल भी उठाए उन्होंने इस विशय में क्या कुछ कहा आईए सुनते हैं। सिविल कोट कहां रहे गया और फिर अलरीडी मुल्क के कॉंस्टिजूशन के आर्टिकल 25 में हर शेहरी को अपने मजभब पर अमल करने की पूरी अजादी दी है और फिर रिलिजिस फ्रीडम अपने कॉंस्टिजूशन का फंडमेंटल राइट हर सिडियूशन का है तो उसको किस तरीके से खत्म किया जा सकता है मुल्क में शरीयत अप्लिकेशन एक्ट 1937 अलरी एक्जिस्ट करता है और हमारे हिंदू भाईयों के लिए मेरेज आक्ट मौजूद है और इसी तरीके से हिंदू सकसेशन आक्ट मौजूद है हिंदू मेरेज आक्ट मौजूद है हिंदू अडॉपशन आक्ट मौजूद है इन तमाम कوانین के होते हुए इस तरीके के युनिफॉर्म सिविल कोर्ट की जरूरत क्या पेशा गई बरहाल मैं ये समझता हूं कि जहां तक इस कानून या इस आक्ट का सवाल है जब इसका मसाधा और इसका ड्राफ हमलों के सामने आएगा तो अपनी लीगल टीम उसको स्टेडी करेगी और उसके बाद फ सर्कुलर जारी किया था कि कॉमन सिविल कोर्ट के सिल्सिले में रायली थी मुझे लगता है कि उनको इस बात का इंतजार करना चाहिए था कि लाग कमिशन क्या ड्राफ्ट देता है एक बात दूसरी बात यह कि आप यह देखिए कि पांसो सत्तर पेश की रिपोर्ट बनाई की बात है तो देखिए हम तो मुसल्मान है और हमारा इमान इस बात पर है कि कुरान और हदीस जिस चीज़ की गाइडलाइन करती हम उसके मताबिक अमल करते हैं जहां तक मामला यह रहा कि यूसी सी पर क्या होगा अब देखते हैं कि उसमें निकल के क्या चीज़ आती है फि हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेला आइकन दबाना बिलकुल न भूलें अब झाय।